नमस्कार दोस्तों, मैं पंडित के के शर्मा, संपादक ज्योतिष गुरु मासिक पत्रिका, स्वागत करता हूं आपका इस यूट्यूब चैनल में और स्वागत करता हूं आपका इस खास कार्यक्रम में। आज इस खास कार्यक्रम में हम आपके समक्ष बहुत ही खास जानकारी लेकर उपस्थित हैं, विशेष रूप से उन लोगों के लिए जो व्यापारी है या व्यवसायी वर्ग है। प्रत्येक राशि के जो व्यवसायी हैं उनके लिए हम ऐसी जानकारी लेकर आए हैं कि किस तरह से जो आपका व्यापार व्यवसाय है उसको किस तरह से आप ऊंचाइयों तक ले जा सकते हैं या किस तरह से आप वहां सफलता प्राप्त कर सकते हैं, किस तरह से जो आ रही वहां पर बाधाएं, रुकावटें, समस्याएं, जो मुश्किलें आ रही हैं उनको कैसे आप रोक सकते हैं, यानी आने से पहले ही आप किस तरह से उनसे बच सकते हैं। इस तरह की जानकारी प्रत्येक राशि के जातकों के लिए अलग-अलग राशि के अनुसार, यानी एक-एक वीडियो में एक-एक राशि के बारे में हम आज बताने जा रहे हैं। हम बात कर चुके हैं पहले मेष राशि की, बात कर चुके हैं वृष राशि की। अब हम बात करेंगे अगली राशि की, यानी मिथुन राशि की, कि किस तरह से मिथुन राशि के जातक अपने व्यापार व्यवसाय में जो मुश्किलें हैं उनको उनसे कैसे बच सकते हैं। तो मिथुन राशि के जो जातक हैं उनके जो राशि स्वामी हैं, यानी मिथुन राशि का जो राशि स्वामी है वो सौर मंडल के युवराज यानी बुध को माना जाता है। यानी बुध आपकी राशि के स्वामी होते हैं और ये राशि व्यवसाय से प्रत्यक्ष संबंध रखती है क्योंकि राशि का स्वामी बुध है। मिथुन राशि के जो जातक हैं उनको कुछ ऐसे उपाय हम देने जा रहे हैं जिनको करने से आशा अनुकूल आप अपने व्यापार व्यवसाय में सफलता भी प्राप्त कर सकेंगे और जो मुश्किलें हैं उनमें भी कमी कर सकेंगे। व्यवसाय स्थल, जो आपका व्यापार स्थल है, उस पर कभी भी ध्यान रहे चौड़े पत्ते वाले पौधे नहीं लगाने चाहिए, चाहे वो नकली ही क्यों ना हो। यानी चाहे नकली हो या असली हो, चौड़े पत्ते के जो प्लांट्स हैं उनको लगाने से आपको बचना चाहिए। कहीं भी यात्रा के समय, जाते समय, जब भी आपको कोई किन्नर मिले, आपको जब भी कोई किन्नर दिखे, उसको कुछ न कुछ नगद धन उसको अवश्य आपको देना चाहिए और उसका आशीर्वाद प्राप्त करें। जब भी कोई व्यवसाय से संबंधित गंभीर निर्णय लेना हो अथवा कोई नई योजना, कोई नया कार्य शुरू करना हो, तो प्रयास करिए कि जो आप निर्णय लेने वाले हैं, यानी जो नया फैसला लेने वाले हैं, उससे पूर्व किसी एक किन्नर को, कोई महत्वपूर्ण निर्णय है अगर, तो किसी एक किन्नर को हरे कलर के जो वस्त्र होते हैं उनका दान आप अवश्य करें। अगर ये संभव नहीं है कि किन्नर को हरे वस्त्र अगर आप नहीं दे सकते तो गाय को हरी सब्जी, हरी घास वो आप खिलाएं।
और जो mithun rashi के जातक हैं उनको अपने कार्यस्थल, जो आपका व्यवसायिक स्थल है, वहाँ पर हरे भरे पौधे और पुष्प अवश्य लगाना चाहिए, चाहे वो नकली ही क्यों ना हो। नकली पुष्पों से, नकली पौधों से आप अपने कार्यस्थल को भी सजा सकते हैं। अपने कार्यालय के सामने की जो दीवार हो, जो सामने वाली दीवार है, उस पर एक बड़ी सी घड़ी, यानी उस दीवार पर आपको एक बड़ी सी घड़ी लगानी चाहिए। लेकिन इस बात का भी ध्यान रहे कि वो घड़ी कभी भी बंद ना होने पाए। अगर किसी कारण से घड़ी बंद हो जाती है तो तुरंत उसको चालू करें। बार-बार अगर बंद हो जाती है तो उस घड़ी को तुरंत बदल दें, वहाँ उसकी जगह पर नई घड़ी लगाएं, लेकिन घड़ी को बंद ना होने दें। जो आपने अपने व्यवसाय स्थल पर, जो आपने अपने व्यापार स्थल पर, ऑफिस में जो आप अपने पूजा स्थान आपने बना रखा है, उस पूजा स्थान में श्री गणेश जी और माता दुर्गा, इन दोनों की तस्वीर प्रतिमा आपको निश्चित रूप से अवश्य लगानी चाहिए। और श्री गणेश अर्धव शीर्ष और श्री दुर्गा चालीस के साथ, श्री दुर्गा चालीस के साथ साथ श्री सिद्ध कुंजिका स्तोत्र का पाठ भी संभव है तो आप उसको नृत्य प्रत्यय आपको करना चाहिए। नृत्य प्रत्यय करने से आपको बहुत ज़्यादा लाभ प्राप्त होगा। जो मुश्किलें हैं वो निश्चित रूप से आपकी दूर होंगी। भोग में मोदक और ऋतुफल, जो भी ऋतुफल चल रहे हैं उनको भी अवश्य रूप से ही अर्पित करना चाहिए। तो ये बात की हमने मिथुन राशि के जो व्यवसायी हैं या जो मिथुन राशि के लोग, जो भी व्यापार व्यवसाय से जुड़े हैं, उन लोगों के लिए किस तरह से उनका जो कार्यस्थल है वहाँ पर रुकावटें ना आए, जो रुकावटें आ रही हैं उनसे किस तरह से बच सकते हैं। चलिए आगे बात करेंगे हम कर्क राशि से लेकर मीन राशि तक के जातकों के लिए भी किस तरह से वो अपने कार्यस्थल में आ रही जो बाधाएं उनसे बच सकते हैं या उनसे दूर रह सकते हैं। दोस्तों, यदि आपने हमारा चैनल अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो तुरंत करें, साइड में लगे हुए बेल आइकॉन को दबाएं ताकि आप ऐसी ज्ञानवर्धक रोचक जानकारियों से कहीं वंचित ना रहें। दूसरा, प्रत्येक दिन हम आपके समक्ष सुबह साढ़े सात बजे उस दिन का राशिफल, उस दिन का पंचांग, उस दिन का राहु काल, अगर कोई तिथि विशेष होती है तो उसके बारे में जानकारी लेकर और आप लोगों के द्वारा भेजे गए जो प्रश्न होते हैं उनके उत्तर लेकर हम आपके समक्ष उपस्थित होते हैं, तो वो भी देखते रहिए। और आपके ज्ञान अर्जन के लिए हम बहुत सारे वीडियो अपने चैनल पर डालते हैं, उनको भी देखते रहिए। जो जानकारी आपको अच्छी लगे उनको दूसरों के साथ शेयर भी करते रहिए। चलिए आज के लिए इतना ही, आज्ञा दीजिए, नमस्कार।